Hello everyone, welcome back to our channel Creative Piu. And आज का वीडियो होने वाला है एक Tutorial वीडियो जिसमें हम आपको सिखाएंगे कि Hamper Box आप खुद से कैसे बना सकते हैं step by step, और इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए और आप Hamper Box में क्या चीज़ें रख सकते हैं। सो, ये पूरा एक डिटेल वीडियो है, अच्छा Tutorial है। तो अगर आपको अच्छा पसंद आता है, आपको इससे हेल्प होती है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Let's get started. सबसे पहले Hamper Box बनाने के लिए आपको ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व साइज़ का एक Hamper Box चाहिए और इस तरह के गोल्ड फॉइल या सिल्वर फॉइल वाले पैटर्न पेपर की ज़रूरत होगी, क्योंकि Hamper Box इतना क्लासी और मतलब बहुत ही सुंदर होना चाहिए, तो इसमें गोल्ड और सिल्वर का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रहता है। आप सिंपल पेपर से बना सकते हैं पर उसकी कंपैरिजन में ये वाला कुछ ज़्यादा अच्छा लगेगा। बॉक्स आप जिस साइज़ का बनाना चाहते हैं आप उस साइज़ के हिसाब से भी बॉक्स को ले सकते हैं। मेरे को यहाँ पर ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व साइज़ का चाहिए था तो मैंने वही लिया है। कुछ आर्टिफिशियल रोज़ की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी, आप अलग टाइप के भी ले सकते हैं, बट मुझे अपने इस वाले थीम में ज़्यादा अच्छा लगा। यहाँ पर मिनी माइक्रो बीड्स है जो कि मैंने शेकर कार्ड बनाने के लिए यूज़ किया था। और इसके बाद हम लेंगे एक छोटा सा टेडी बियर, की चेन वाला टेडी बियर आपको आसानी से मिल जाएगा। और यहाँ पर हमने Cork लाइट यूज़ करी है इसे डेकोरेट करने के लिए। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जो कि Hamper Box बनाने में यूज़ आती हैं। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं पर वो ऑप्शनल है, आप चाहें। और यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि हम फ़ोटोग्राफ लगाने के लिए यूज़ करेंगे Wooden clips का। तो इन चीज़ों के अलावा बहुत सारी चीज़ें इसमें यूज़ आएंगी, तो हम वो आगे वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले मैंने अपने बॉक्स को ब्लैक कार्डस्टॉक पेपर से कवर कर लिया है। आप इसकी जगह इसे कलर भी कर सकते हैं, ऑयल या प्लास्टिक पेंट से इसे पूरा एक्रिलिक कलर भी यूज़ कर सकते हैं। ब्लैक कलर का या जिस भी कलर का आपको चाहिए उसे पेंट कर सकते हैं। मैंने इसमें इसे पेपर से कवर करा है, बट मैं आपको फिर भी सजेस्ट करूँगी आप इसे पेंट करिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि पेपर से कवर करने में बहुत सी जगह पर लाइनें नज़र आएंगी जो कि ब्राउन ब्राउन, फिर मुझे लास्ट में इसे एंड में पेंट करना पड़ा उन जगह से, तो डायरेक्टली इसे पूरा पेंट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो, इस तरह से मैंने इसे पूरा मेज़रमेंट करने के बाद, अच्छा, पैटर्न सॉरी मेजरमेंट करने के बाद पेपर्स को कट कर लिया था। उसके ऊपर डबल साइडेड टेप और ग्लू लगाते हुए इसे इसके ऊपर अटैच कर दिया था। और डबल साइडेड टेप इसके ऊपर स्टिक नहीं हो रही थी, तो आप अगर पेपर स्टिक करना भी चाहते हैं तो आप फेविकॉल से ही करना। मुझे लगा ये स्टिक हो जाएगी फिर भी मैंने कहीं कहीं पे फेविकॉल लगा दिया था जिससे कि काम बन गया था। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं यहाँ पर फेविकॉल ब्रश की मदद से इसके ऊपर लगा रही हूँ और फिर पेपर को मैंने इसके ऊपर पेस्ट करा है। तो लगभग सारा तरफ हमने चिपका लिया अपने पेपर को, इस पूरे बॉक्स को कवर कर लिया अच्छे से। और जहाँ जहाँ पर मुझे दिख रहा था ब्राउन ब्राउन पार्ट वहाँ मैंने पेंट कर दिया और मैंने नीचे की तरफ तो पूरा पेंट ही करा है। तो इसी तरह से आप पूरे को पेंट कर सकते हैं और ऊपर की तरफ गोल्ड फॉइल वाले इस पैटर्न पेपर को लगा दिया है। अभी हम यहाँ पर लगा रहे हैं फेरी लाइट भी यूज़ कर सकते हैं आप, कॉर्क लाइट यूज़ करिए मैंने। तो मैंने इसे ग्लू गन से हल्का सा ग्लू टच करके वहाँ पर इसे अटैच कर दिया है। बट आप सेलो टेप भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ग्लू गन बहुत तो अच्छे से वर्क नहीं कर रही है, इसलिए आप मैं आपको बोलूँगी आप सेलो टेप की छोटी छोटी सी पट्टियाँ काट के उससे भी चिपका सकते हैं। अभी मैंने इस तरह का रोड प्रिंटिंग वाला प्रिंटेड पेपर लिया है और उस पर मैंने थ्री इक्वल डिस्टेंस पर इस तरह से होल किए हैं और हम इसमें डोरी इंसर्ट करेंगे और वहाँ पर Wooden clip की हेल्प से अपने फ़ोटोज़ को लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से हमें एक ही बार डोरी को इंसर्ट करते हुए उसे हर एक राउंड से घुमाना है। इसके बाद इसे अच्छे से सिक्योर करके टेप की मदद से या फिर गांठ लगाने के बाद इसे अच्छे से इसके सिरे को सिक्योर करने के बाद हम फेविकॉल या डबल साइडेड टेप से इसे अपने बॉक्स के अपर साइड पर चिपका देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं मैंने इसे यहाँ पर अच्छे से सेलो टेप से लगा देने के बाद इसे सामने लगा दिया। तो इससे लगाने के बाद इसका जो लुक है वो काफ़ी इन्हेंस हो गया, अच्छा दिखने लग गया है ये। तो इसे हम इस जगह पे पेस्ट करेंगे। आप कोई और पैटर्न पेपर जो भी आपकी थीम है उस हिसाब से, मैंने यहाँ पर रेड ब्लैक थीम रखी है। सो मैंने यहाँ पर इसे इसी तरह का पेपर यूज़ किया है। तो इसे अच्छे से चिपका देने के बाद हम एक बार चेक कर ले रहे हैं लाइटें कैसी लग रही है, ज़्यादा दब तो नहीं गई है अंदर की साइड। सो हाँ, ये अच्छे से वर्क करिए। अब हम फोटोग्राफ्स को ले रहे हैं और इसे Wooden clip की हेल्प से इसके ऊपर एक एक करके इस तरह से लगा देंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पेपर क्लिप का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी आप अपनी फ़ोटो को हैंग कर सकते हैं। और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आप वापस इन फ़ोटोज़ में एक हॉल करिए, उसके ऊपर डोरी से इसे इस डोरी पर बांध दीजिए, तो भी आप इसे अच्छे से कर सकते हैं। सो, यहाँ पर हमने अपने सारे फ़ोटोज़ को लगा दिया है एंड इसके बाद हम वन बाय वन एक एक कार्ड और एक एक जो हम एलिमेंट इसमें रखने वाले हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले दिखाऊंगी Message Jar. Message Jar जो है उसका मैंने पहले भी यूट्यूब शॉर्ट्स पर एक छोटा सा Tutorial दिया था, मैं उसी को भी यहीं पे बताऊंगी क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे जो ट्यूटोरियल्स है वो बहुत ही शॉर्ट और फास्ट फॉरवर्ड में दिए हैं, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कैसे करना है। तो यहाँ पे हमने इस तरह से गोल्डन कलर की पर्ल्स भी लगा दी है। तो ये देखिए, ये है Message Jar. इसे बनाने के लिए आपको कुछ नहीं चाहिए, आप किसान जैम की पुरानी बॉटल का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर किसी अच्छी शॉप पे जाइए और वहाँ से आपको इस तरह की खाली बर्नी मिल जाएगी। तो हमें इसके जो है बॉक्स सॉरी इसके जो ढक्कन है उसको डेकोरेट करना है और इसके जो बॉटल है उसके ऊपर हमने स्ट्रिंग से इसे डेकोरेट किया था और छोटे छोटे कार्ड्स के ऊपर मैसेज लिखते हैं और then उन्हें फोल्ड करके उसके ऊपर इस तरह से जूट रोप को बाँध करके हमने अपने सारे मैसेज रेडी कर लिए हैं और इसके अंदर इसे पुट कर दिया है। तो इस तरह से Message Jar हमारा कंप्लीट है। तो यहाँ पर हमने कुछ पेपर्स को वो ट्रिम कर करके पेपर ग्रास बनाई हैं जो कि हम इसे नीचे की साइड रखेंगे बॉक्स के। यहाँ पे ये है एक इसे बोल सकते हैं इन्फिनिटी कार्ड या फिर जिगजैग कार्ड, जो भी आप बोलना चाहें ये बनाया है। तो इसके, इससे बनाने का भी tutorial मैं अभी बताऊंगी। ये काफ़ी अच्छा कार्ड है, उसमें आप अपने मैसेज और फोटोग्राफ्स एक साइड मैसेज एक तरफ फ़ोटो लगा सकते हो और देखने में बहुत ही अच्छा है। तो इसके लिए हमने ली है इस तरह की एक वाइट शीट। अगर आपके पास गोल्डन कार्ड स्टॉक पेपर है तो आप डायरेक्टली उसे ही यूज़ करिए। मेरे पास गोल्डन कार्ड स्टॉक नहीं था तो मैंने पहले कार्ड स्टॉक का बेस बनाया है, उसके ऊपर गोल्डन कलर की मिरर जो है उस टाइप के पेपर थे, पतले पेपर, तो मैंने उसे इसके ऊपर स्टिक करा है बाद में। तो हमने इसी साइज़ की फ़ोटोग्राफ्स प्रिंट करवा रखी थी और मैसेज भी इसी तरह के प्रिंट करवा रखे थे। सो हमने उसी अकॉर्डिंग अपने बेस को कट करा है और उसे हम एक इक्वल डिस्टेंस से फोल्ड करना चालू करेंगे। तो ये डिस्टेंस है नाइन सेंटीमीटर की, यहाँ से हम इसे स्कोर करते हुए इसे वन बाय वन फोल्ड कर लेंगे। तो इस तरह से हमने पहले सारों को स्कोर करा है, एक बार ऊपर एक बार नीचे करते हुए हम इसे फोल्ड करते जाएंगे एंड then last में ये इस तरह से रेडी है। और यहाँ का जो फ्रंट वाला पार्ट है वहाँ हम इसे पंचिंग मशीन से बॉर्डर पंच कर देंगे। अभी मैं इसी वाले mirror paper mirror like finish paper की बात कर रही थी, मैंने इसे भी अपने बेस के हिसाब से फोल्ड कर लिया है और अब इसे कट कर लेंगे और वन बाय वन उसके ऊपर पेस्ट कर देंगे फाइव स्टिक की हेल्प से। अगर आपके पास मिरर कार्ड स्टॉक पेपर है तो आप उसी को यूज़ करिए, इससे थोड़ा लेंदी हो जाता है, बट अभी वो अवेलेबल नहीं था मेरे पास तो मैंने इसे यूज़ कर लिया है। तो इस तरह से हमने इसे इसके ऊपर पेस्ट कर दिया है हर एक जगह और ये इस तरह से वाइट से हो गया है गोल्डन कलर का। यहाँ पर हम अपने फ़ोटोज़ को लगाएंगे और मैसेज को भी लगाएंगे। तो इस तरह से आप इजी सुंदर सा और थोड़ा यूनिक कार्ड बना सकते हैं। सो ये देखिए यहाँ पर मैंने इन फ़ोटोज़ के साथ कुछ मैसेज भी एडिट कर रखे थे, उन्हें प्रिंट करा करके मैं उसे इस तरह से यहाँ पर पेस्ट करते जा रही हूँ। तो ये था एक तरीका कि आप कैसे इनफाइनाइट फोल्ड वाला कार्ड बना सकते हैं। आप इसे चाहे जितने भी फोल्ड रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और इस तरह से आप यहाँ पर दो फ़ोटोज़ के बीच में एक एक मैसेज अटैच कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा कार्ड रेडी है। और इसे इस तरह से सिक्योर करने के लिए मैंने एक पतला सा पट्टी कट करके उसके ऊपर एक टैग चिपका के इस तरह से बनाया है। तो ये फाइनली रेडी है। इसमें थोड़े बहुत और टैग वगैरह मैंने ऐड कर दिए हैं। तो इस तरह से ये हमारा कार्ड रेडी हो गया है।
I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। तो मैं आपको वापस याद दिलवा दूँ कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि कहाँ पर आपको क्या दिक्कत हुई है या कहाँ पर आपको क्या चीज़ सबसे अच्छी लगी है। सो, इसके बाद हम इसे रख देते हैं अपने बॉक्स के अंदर और नेक्स्ट जो चीज़ है उसके बाद वो है ये शेकर शेकर कार्ड। ये मेरा सबसे फेवरेट शेकर कार्ड है और इसे बनाने का तरीका मैंने आपको दिखाया है, वीडियो आप देखिए। सबसे पहले हमारा जो टैग था बड़ा सा, हमने उसी शेप में इस तरह से शेकर लिड कट करी है एक वाइट पेपर पेपर की मदद से। अभी हम इसे बेस पर चिपका रहे हैं, उसके ऊपर फॉर्म टेप को लगा दिया है। तो मैंने डबल बार फॉर्म टेप लगाई थी ताकि अच्छे से शेक कर रही है। और अभी यहाँ पे मिनी माइक्रो बीट्स को हमने डाल देने के बाद अपने लिड को डाला है और गोल्डन बीट्स लगा करके मैंने रिबन को फोल्ड कर करके इसे इसके ऊपर स्टिच कर दिया है। तो ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। नेक्स्ट इसके बाद है स्लाइडर कार्ड। इसे बनाने के लिए ज़्यादा कुछ मेहनत करनी नहीं है। I hope आपको आता भी होगा ये। तो आपको इस तरह से एक पैटर्न पेपर लेना है, बीच में इस तरह की स्लिट कट करनी है और साइड से हल्का हल्का फोल्ड कर लेना है। अभी यहाँ पर ग्लू लगा करके हम इसे दूसरे रेड कार्ड स्टॉक के ऊपर इस तरह से पेस्ट कर देंगे, जिसमें हल्का हल्का सा बॉर्डर दिखाई देता रहेगा। सो ये यहाँ पर हमने फेविकॉल की मदद से कर दिया है अटैच और इसके अंदर हम एक डालेंगे इससे भी थोड़ी छोटी साइज़ वाली एक वाइट पट्टी जो कि इसमें अच्छा आसानी से चली जाए। सो इसे हम इस तरह से डाल देते हैं और जितना ज़रूरी है उतना पार्ट कट कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक लड़का और एक लड़की का स्टिकर लगाएंगे कुछ इस तरीके से कि जब हम इसे खींचेंगे तो लड़की जो है दूर से पास आ जाएगी और ऊपर और नीचे दोनों साइड हम एक मैसेज लिख सकते हैं या फिर हम मैसेज चिपका सकते हैं। तो ये रेडी है हमारा स्लाइडर कार्ड, बहुत ही मस्त बना है ये और बहुत ही प्यारा दिख रहा है। हाँ, तो अगर आपको टैग शीट के लिए दिक्कत से टैग शीट कहाँ से परचेस करनी है तो आपको इंस्टाग्राम पे बहुत सारे स्टोर मिल जाएंगे जहाँ पे टैग शीट आप परचेस कर सकते हैं। तो ये कि थर्ड कार्ड है, इसे कैसे बनाना है तो इसके लिए हमने एक छोटा हार्ट, उससे बड़ा और उससे थोड़ा और बड़ा, इस तरह के तीन हार्ट्स लिए हैं। ये इस तरह की एक क्लिप ली है, यहाँ पे इसे हॉल करना है और इस क्लिप को इंसर्ट करना है। I don't know इसे क्या बोलते हैं, तो मैं इसे क्लिप ही बोल रही हूँ। तो इसे, इसे इस तरह से डाल दिया हमने और पीछे की साइड जो इसके मुंह है उन्हें ओपन करके इस तरह से फैला देते हैं। तो ये इस तरह से ये हो जाती है सेट। अब हम जब इन्हें इस तरह से मूव करेंगे तो एक के बाद एक इस तरह से हमारे पेपर्स ओपन होते जाएंगे। यहाँ आप अपने मैसेज लगा सकते हैं, टैग शीट लगा सकते हैं और फोटोग्राफ्स भी लगा सकते हैं। तो ये भी एक नया और डिफरेंट टाइप का कार्ड हो गया है। इसके बाद मैंने दो एनवलप रेडी करे हैं, तो यहाँ पर हम इसे थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं टैग शीट लगा कर और फोटोग्राफ लगा करके। ये देखिए इस तरह से। इसके बाद जो आपको पास में दो एनवलप दिख रहे हैं वो मैंने बनाए हैं। तो एनवलप का tutorial यहाँ नहीं दिया है, आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। इसे बहुत ही ईजी होता है। बस मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने इसके अंदर किस तरह से क्रिएटिव आइडियाज़ लगाए हैं। एक लॉक लॉक की जगह मैंने लॉक अटैच किया है और आइस की जगह मैंने छोटी छोटी सी आइस को चिपकाया है। लिखने की बजाय मैंने यहाँ पर थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखाई है। तो आप भी ऐसे अपना माइंड चला करके अच्छे अच्छे क्रिएटिव कार्ड्स बना सकते हैं।
सो ये रहा हमारा जार, ये भी हम इस पर रख देते हैं। इसके बाद ये हैं कुछ मैच बॉक्स कार्ड। इसका tutorial मैं पहले दे चुकी हूँ वैलेंटाइन स्पेशल वीडियो में, तो आप वो वीडियो चेक कर लेना। इस वीडियो में हम इसे वापस बनाना नहीं सिखाएंगे। मैंने इसे भी यहाँ पर रख दिया है क्योंकि ये इस पर बहुत ही अच्छे दिख रहे थे। इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मैसेज लगे हुए हैं और टैग्स लगे हुए हैं और यहाँ पे कुछ हमने आर्टिफिशियल रोज़ रखे हुए हैं। तो इस तरह से Hamper Box होता है कंप्लीट और ये था इसका पूरा tutorial. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा और बॉक्स वगैरह आपको ऑनलाइन ही परचेज़ करने पड़ेंगे। अगर आप इसे नहीं परचेज़ करना चाहते तो मैं जल्दी ही बॉक्स बनाने का तरीका भी अपलोड करने वाली हूँ कि आप कार्डबोर्ड से बॉक्स कैसे बना सकते हैं। तो सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना।